Welcome to Jigyaasu Online classes. आज बच्चों हम पढ़ेंगे कि एसक्यूएल क्वेरीज क्या होती है, उसकी connectivity कैसे बनाते हैं। आपको सबसे पहले मैं बता दूं कि एसक्यूएल होता क्या है। एसक्यूएल जो होता है वो Database एक तरह से होता है जहां पे हमारे सारे डेटा सेव होते हैं, ठीक है। एसक्यूएल को हम किसी भी स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज जैसे PHP डॉट नेट के साथ ऐड करते हैं, ठीक है, और इसकी क्वेरीज लिखते हैं। तो एसक्यूएल को PHP के फॉर्म से जो भी डेटा हम एंट्री कराते हैं वो फॉर्म के थ्रू कराते हैं, ठीक है। तो फॉर्म से एसक्यूएल को कैसे ऐड करते, कनेक्ट करते हैं, और कनेक्ट करने के बाद Database कैसे क्रिएट करते हैं, टेबल्स कैसे बनाते हैं, ठीक है, एंट्री कैसे फॉर्म के थ्रू एंट्री कैसे होती है डेटा की, और हम उसे व्यू कैसे कराते हैं, अपडेट कैसे करते हैं, डिलीट कैसे करते हैं, ये सारे, ये सारी चीजें मैं आज आपको बताऊंगा, ठीक है। तो बने रहिए आप हमारे क्लास में और मैं आगे चलता हूँ जो बताता हूँ, ठीक है। ये एक फॉर्म है HTML के लिए, HTML से बनाया गया है, ठीक है। आप सभी जानते हैं HTML क्या होता है। HTML में हमने इस फॉर्म को पहले से बना रखा है। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Database क्या है, ठीक है। यहाँ पे एक Database, एक Database मैंने बना रखा है टेस्टिंग नाम से, ठीक है। टेस्टिंग नाम का एक Database जो कि क्रिएट किया गया है आज क्लास के लिए, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। ये टेस्टिंग एंड इसके अंदर एक मैंने टेबल बनाया हुआ है स्टूडेंट नाम से। स्टूडेंट नाम का एक टेबल पहले से क्रिएट है, क्योंकि हमारे पास बहुत ज्यादा टाइम नहीं होता है आपको बताने के लिए, आपके सामने क्रिएट करने के लिए, ठीक है। ये इजी स्टेप्स में क्रिएट हो जाते हैं। तो इसमें मैंने फाइव कॉलम्स डाल रखे हैं, name, class, subject and contact, ठीक है। एक आईडी आपको दिख रही होगी, ठीक है, जो आईडी एक प्राइमरी की है। आपने प्राइमरी की और फॉरेन की के नाम सुने होंगे एसक्यूएल में, ठीक है। Database में इसका बहुत ही यूज होता है। प्राइमरी की मैं बता दूं कि प्राइमरी की, प्राइमरी की होता क्या है। प्राइमरी की किसी भी टेबल में किसी एक टेबल को, किसी एक कॉलम को डिफाइन करता है कि उसमें कोई भी डेटा रिपीट नहीं होगी, ठीक है। और ये एक टेबल में केवल एक बार ही यूज कर सकते हैं, जबकि फॉरेन की को हम मल्टीपल कॉलम्स के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने आईडी के लिए इसे यूज किया हुआ है प्राइमरी की को, ठीक है। प्राइमरी की येलो की के द्वारा दिखाई दिखती है और इसे पता चलता है कि कौन सा कॉलम प्राइमरी की के लिए सेट है, ठीक है। नेक्स्ट, डेटा टाइप्स, टेबल बनाते हुए डेटा टाइप देना बहुत ही जरूरी होता है कि किस प्रकार का डेटा एंट्री होगी किस कॉलम में, ठीक है।
यहाँ देखिए integer मैंने दिया हुआ है और मैक्स लेंथ जो है डेटा की वो 11 है, ठीक है। नेम में वेरकैर दिया हुआ है, यानी कोई भी स्ट्रिंग टाइप का आप उसमें वैल्यू रख सकते हैं, वो अल्फा न्यूमेरिकल एंड सिंबल्स हो सकते हैं, ठीक है। तो ये 255 कैरेक्टर्स के लिए है। अब हम आगे चलते हैं कि Database मैंने आपको बता दिया कि एक्चुअली ये टेबल है क्या और किस तरह से बनाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट connectivity, जो हमारा मेन आज का टॉपिक है कि connectivity कैसे बनाते हैं PHP और MySQL के बीच में। यहाँ देखिए एक ग्लोबल वेरिएबल मैंने लिंक बनाया, ठीक है। ग्लोबल वेरिएबल आप सभी जानते होंगे कि एक ऐसा वेरिएबल होता है जो हर जगह पे वर्क करता है ओवरऑल फाइल में, ठीक है। इसलिए हमने एक लिंक नाम का वेरिएबल लिया है ग्लोबल के अंदर, ताकि वो पूरे फाइल में एग्जीक्यूट कर सके, ठीक है। MySQLi connect, MySQLi connect एक फंक्शन है जिस फंक्शन के अंदर हम अपने Database के चार फॉर्मेट जो कि hosting, database name, user name and user password को हम लिखते हैं। सबसे पहले जो हमने लिखा है वो है होस्ट नेम, ठीक है। अभी जो हमारा server है वो लोकल होस्ट पे होस्ट है, इसलिए हमने यहाँ पे लोकल होस्ट लिखा हुआ है। अगर कोई आपका server है जहाँ पे होस्ट नेम चेंज है या आईपी एड्रेस है तो आप आईपी एड्रेस भी यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। सेकंड यूजर नेम, ठीक है, ये हमारा यूजर नेम है Database का, सॉरी इस Database को कंट्रोल करने के लिए एक यूजर हमने बनाया है, ठीक है, वो यूजर टेस्टिंग है। उसके बाद then password and then database का नाम। पहले हम यूजर नेम और पासवर्ड देते हैं कि कौन सा यूजर आएगा और उसका पासवर्ड देते हैं क्रेडेंशियल के लिए, एंड फिर हम बताते हैं कि कौन सा Database है जिसको हम इसमें यूज करेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर हम चेक करते हैं इफ नॉट डॉलर लिंक, अगर डॉलर लिंक खाली है अभी भी या कनेक्शन नहीं बना है, देन कनेक्शन फील्ड का एक मैसेज आएगा और डाई नाम का फंक्शन कनेक्शन को क्लोज कर देगा, ठीक है। ये हो गया connectivity के लिए। ये connectivity करने के बाद हम आते हैं अपने फॉर्म पे, जहां पे हमने फॉर्म बना रखा है और फॉर्म में हम एंट्री करेंगे, फॉर्म के थ्रू एंट्री करेंगे Database में डेटा सेव करने के लिए। सबसे पहले हमने एक टाइटल दिया हुआ है, जो पेज का टाइटल होता है जो ऊपर दिखता है यहाँ पे SQL Query क्लास, ठीक है। तो याद रखिएगा किसी भी पेज का टाइटल ऊपर में आपको दिख जाएगा या पेज टाइटल होता है।
Second thing, form action. Form action बताता है कि फॉर्म सबमिट होने पे वो डेटा किस पेज पे कहाँ पे जाके एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। Method equal to post. Method दो होते हैं, गेट मेथड या फिर पोस्ट मेथड। तो इन दोनों मेथड से आप ट्राई कर सकते हैं। गेट मेथड में क्या होता है कि जो डेटा होता है वो यूआरएल के थ्रू जाता है और पोस्ट मेथड में बाय सर्वर के थ्रू जाता है, जहां पे आपको डेटा दिखता नहीं है, वो ऑटोमेटिक फील हो जाता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे मेथड पोस्ट लिया हुआ है। उसके बाद हमने input type equal to text, class and name. आप ध्यान दीजिएगा कि डेटा को हम PHP में दो तरह से ले सकते हैं, या तो नेम के थ्रू, यानी जो भी फॉर्म का फील्ड होगा उसके नेम के थ्रू, दूसरा आईडी के थ्रू, ठीक है। तो हमने यहाँ नेम के थ्रू लिया हुआ है, तो name equal to name and then class, then subject, then contact number. ध्यान दीजिएगा इस फील्ड को जो आपका मेन है, ये Datatype बताता है, मतलब कौन से टाइप में एंट्री होगी। सेकंड की नेम, जो हम पोस्ट में मतलब पोस्ट मेथड से जब डेटा ले जाएंगे तो PHP में एंट्री करने के लिए, वेरिएबल में डेटा सेव करने के लिए ये काम आएगा, ठीक है। अब हम नीचे आते हैं PHP के स्क्रिप्ट पे, ठीक है, जिसमें हम आपको बताएंगे कि इंसर्ट डेटा को हम फॉर्म सबमिट होने के बाद ले, ले आते कैसे हैं। तो उससे पहले मैं आपको एक सबमिट करने का तरीका जो सबमिट था वो मैं बता दूं। Input type equal to submit but name equal to submit. मैंने आपको बताया था नेम हमेशा ध्यान रखिएगा, नेम से ही वैल्यू कॉल होगी, ठीक है। आगे आते हैं if is set, जैसे ही सबमिट होगा, ठीक है, वो इस सेट फंक्शन से हम चेक करेंगे डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट, ये वही पोस्ट मेथड है जो हमने फॉर्म के मेथड में दिया हुआ था, ठीक है। सबमिट, सबमिट का नाम हमने सबमिट दिया हुआ है इसलिए यहाँ पे सबमिट लिखा। अब हम ये चेक कर रहे हैं कि सबमिट बटन प्रेस हुआ है या नहीं। अगर हुआ है तो वो यहाँ पे कॉल हो जाएगा। अब वो इस फंक्शन इफ कंडीशन के अंदर आते हैं। इफ कंडीशन के अंदर आते ही हम वहां पे मैंने हमने जो फील्ड का नाम दिया था उसे हम डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट के अंदर रखते हैं, ठीक है। Name, class, subject and contact. अब इन सारे को इक्वल टू के साथ हम इन वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं। ये मतलब कि जो भी डेटा फॉर्म से आपने सबमिट किया है वो डॉलर पोस्ट से डॉलर नेम में आ जाएगा, ठीक है। पोस्ट मेथड जो भी फील्ड का नाम था और उसे हम इस वेरिएबल में रख लेते हैं, ठीक है। रखने के बाद हमने जो connectivity बनाई थी आपको याद होगा, वो ये connectivity थी, डॉलर लिंक नाम से बन रहा है, ठीक है, और कौन डॉट PHP नाम के फाइल में है। हमने क्या किया, एक फंक्शन के थ्रू इस फाइल को कॉल कर लिया, यहाँ पे इंक्लूड कर लिया, ठीक है। इंक्लूड एक फंक्शन होता है जिससे किसी भी फाइल को, फाइल के कंटेंट को हम इंक्लूड कर लेते हैं, ठीक है। तो यहां हमने इंक्लूड कर लिया। फिर एक स्ट्रिंग, स्ट्रिंग समझ लीजिए, ठीक है, एक स्ट्रिंग हमने कॉल किया डॉलर एसक्यूएल, डॉलर एसक्यूएल एक वेरिएबल बनाया, उसमें इक्वल टू एक क्वेरी लिखी, ठीक है। मैंने स्ट्रिंग इसलिए कहा क्योंकि ये क्वेरी हमने अभी लिखी है, ठीक है, ये एज ए स्ट्रिंग ही है, अभी तब तक क्वेरी नहीं बनेगी जब तक कोई MySQL का क्वेरी हम रन नहीं करा देंगे Database के साथ। मतलब Database के साथ का मतलब ये हो गया कि जो भी Database हमने बनाया है डॉलर ग्लोबल लिंक में, ठीक है, तो डॉलर लिंक नाम का एक वेरिएबल जो ग्लोबल वेरिएबल है उसमें Database की connectivity है, और जब तक हम उन दोनों को मैच नहीं कराएंगे, किसी भी क्वेरी को और Database को, तब तक वो क्वेरी एग्जीक्यूट नहीं होगी, ठीक है। तो इंसर्ट इनटू स्टूडेंट्स, हमने एक क्वेरी लिखी इंसर्ट इनटू स्टूडेंट। अब इसमें हमने नेम, क्लास, सब्जेक्ट और कॉन्टेक्ट, वही फील्ड नेम है जो Database में थे, नेम, क्लास, सब्जेक्ट और कॉन्टेक्ट, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये हो गया Database के फील्ड नेम। अब वैल्यूज में हमने वही, हम वही चार वेरिएबल को कॉल करेंगे इसी के अकॉर्डिंग। नेम से नेम को, क्लास से क्लास को, सब्जेक्ट से सब्जेक्ट डॉलर सब्जेक्ट को, और कॉन्टेक्ट से डॉलर कॉन्टेक्ट को, ठीक है। डॉलर मींस वेरिएबल, आप जानते हैं PHP में जो वेरिएबल्स होते हैं वो डॉलर के थ्रू ही स्टार्ट होते हैं। तो ये चारों वेरिएबल इन डेटा को मतलब कंटेन किए हुए हैं और वो इसमें एंट्री होंगे। कब? जब हम Database के वेरिएबल को और क्वेरी के वेरिएबल को रन कराएंगे एक साथ, ठीक है। और वो कैसे कराते हैं? वो कराएंगे if, if MySQL query, MySQL underscore query, उसके बाद डॉलर लिंक जो Database की connectivity को कंटेन किया हुआ है, और डॉलर एसक्यूएल जो क्वेरी को कंटेन किया हुआ है, ठीक है। जैसे रन कराएंगे, अगर वो रन होता है, ठीक है, सक्सेसफुली, तो वो इसके अंदर आएगा, मतलब इस ब्रैकेट के अंदर, और अगर नहीं होता है तो वो एल्स पार्ट में जाके एरर आपको बता देगा कि वो एरर है और किस प्रकार का एरर है, ठीक है। और किस तरह का एरर है ये बताता है MySQL अंडरस्कोर एरर नाम के फंक्शन से, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं, इसमें और भी और कुछ भी नहीं है इंसर्ट कराने के लिए, ठीक है। अब इंसर्ट में हम जाते हैं, यहाँ पे हमारा फॉर्म भर बना हुआ है, हम डेटा फिल कर लेते हैं, ठीक है।
एंड देन फिल करने के बाद हम क्या करते हैं, सबमिट। सबमिट का जो नाम था S U B M I T capital letter में, वो एग्जीक्यूट होते ही उस फंक्शन में चला जाएगा और अपने सारे फंक्शन को रन करा देगा, ठीक है। सबमिट करते हैं, सबमिट करते ही आ गया मैसेज हमें क्रिएट सक्सेसफुली, ठीक है, मतलब डेटा Database में चला गया होगा। अब हम चेक कर लेते हैं यहाँ पे कि क्या ये सच में आ गया है। ब्राउज करते हैं, जैसे ही हम ब्राउज करते हैं देखिए हमारे सारे डेटा ऑटोमेटिक इंसर्ट हो गए हैं यहाँ पे, name BCA, name, class, subject and contact, ठीक है। अब नेक्स्ट जो स्टेप है ये था इंसर्ट का, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, कि इंसर्ट कैसे कराते हैं। अब इंसर्ट कराने के बाद हमें उस डेटा को PHP के थ्रू देखना भी है, ठीक है, कि क्या डेटा जो यहाँ पे एंट्री हुई है हम उसको कैसे दिखाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए हम चलते हैं फिर से, हमने एक फंक्शन और लिखा हुआ है, एक यहाँ पे टेबल बनाया है, ठीक है, एक टेबल यहाँ पे बनाया जिसका आईडी दे दिया, ये हेडर है, टीएच है, जहां तक आप जानते होंगे टेबल के हेड होते हैं, ठीक है, टीएच। उसके बाद हम यहाँ पे फिर कनेक्शन को ले आते हैं, कनेक्शन मींस कि Database को फिर से कॉल करते हैं, ठीक है। Database को कॉल करने के बाद फिर हमने एक Query लिखी, MySQL Query डॉलर लिंक। यहाँ पे देखिए हमने या, इसलिए मैंने कहा क्योंकि ये Query है, क्योंकि यहाँ पे फंक्शन यूज हो रहा है MySQL अंडरस्कोर Query, ठीक है। Query जैसे हमने वो किया, डॉलर लिंक यानी Database को ले आया, Database को लाने के बाद select asterisk from students, select मतलब हम उस टेबल को सेलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। एस्ट्रिक, एस्ट्रिक मतलब हो गया कि सारे फील्ड को हमने एक बार में ही सेलेक्ट कर लिया है। इन केस कि अगर हम किसी पर्टिकुलर टेबल को हम कॉल करना चाहते हैं तो यहाँ पे स्टार हटा के हम वहां पे टेबल का नाम लिख देंगे, ठीक है। लेकिन हमें पूरे टेबल की वैल्यू चाहिए, इसलिए हमने एस्ट्रिक यानी स्टार लगा दिया फ्रॉम, फ्रॉम स्टूडेंट्स, स्टूडेंट नाम के टेबल में। मतलब पहले ये दिया Database कौन सा है, Database के बाद सेलेक्ट किया फ्रॉम स्टूडेंट्स इस टेबल से। अब टेबल पूरा इसमें कॉल हो गया है डॉलर Query में, ठीक है। उस टेबल को हमने क्या किया कि MySQL fetch array नाम के एक फंक्शन से एरे में स्टोर कर लिया, ठीक है। सबसे ज्यादा जरूरी है इसको एरे में स्टोर करना। स्टोर कर लिया डॉलर रोज नाम के एक वेरिएबल में।
अब हमने एक वाइल लूप चला दिया, ठीक है। वाइल लूप आप जानते होंगे तब तक चलता है जब तक कि डेटा फेच होता रहता है। जब डेटा फेच नहीं होगा वो ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा वाइल लूप और क्लोज हो जाएगा। लेकिन जब तक डेटा फील होता रहेगा, मतलब आता रहेगा, जितने भी डेटा उस टेबल में होंगे वो वाइल लूप से बाहर आ जाएंगे, ठीक है, आपको शो हो जाएंगे। तो उसके बाद फिर हम जैसे ही वाइल लूप में एंट्री करेगा, मतलब अगर उसने डेटा वहां पाया, ठीक है, तो वो इस लूप में एंट्री करेगा। लूप में एंट्री करने के बाद डॉलर रोज के में हमने एरे बना के डेटा को कंटेन किया हुआ है, ठीक है। अब उस एरे को कौन से फील्ड नेम, मतलब कौन से कॉलम नेम के डेटा को हमें यहाँ पे शो कराना है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे लिखा PHP का एक फंक्शन इको, मतलब प्रिंट कराने के लिए, और डॉलर रोज के नेम को, ठीक है, डॉलर रोज के नेम को हम इको से प्रिंट करा देंगे, ठीक है। नेम को क्लास, सब्जेक्ट, कॉन्टेक्ट। देन यहाँ पे हमने वाइल लूप को क्लोज कर दिया है, ठीक है। वाइल लूप यहाँ से स्टार्ट हुआ है, यहाँ पे क्लोज हो गया, मतलब जब तक कि डेटा फेच होता रहेगा तब तक ये लूप चलता रहेगा, ठीक है। जैसे ही डेटा मतलब खत्म हो जाएंगे, डेटा इनफ होने के बाद यहाँ से लूप को ब्रेक करके और बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं हम फिर यहाँ पे जहाँ पे हमने एंट्री की थी। एंट्री करने के बाद देखिए हमारा एक डेटा हमने एंट्री किया था वो यहाँ पे शो हो रहा है, name, class, subject and contact, ठीक है। अब हम चेक कर लेते हैं कि हो सकता है कि एक ही डेटा आ रहा हो, ठीक है। तो मल्टीपल डेटा एंट्री कर लेते हैं, सबमिट करते हैं। सबमिट करने के बाद जैसे ही ओके करते हैं, यहाँ पे ऑटोमेटिक डेटा फेच हो जा रहा है, ठीक है। Third, created successfully and data is then. अब यहाँ पे चार डेटा एंट्री हो गए हैं। अब इसमें क्या है कि किसी भी तरह की सॉर्टिंग नहीं है, मतलब आप अल्फाबेटिकल किसी डेटा को शो करा सकते हैं, ठीक है, उसे सॉर्टिंग कहते हैं। हमारा नेक्स्ट स्टेप जो है इंसर्ट, मैंने आपको बताया था इंसर्ट, व्यू, फिर डिलीट, अपडेशन और सॉर्टिंग, ठीक है। तो डिलीट और अपडेशन हम नेक्स्ट लेक्चर में हम आपको बताएंगे। अभी हम आपको सॉर्टिंग बता देते हैं कि सॉर्टिंग कैसे करते हैं डेटा का। देखिए ए आर बी एस, कोई सॉर्टिंग नहीं, बी सी सी सी, कोई सॉर्टिंग नहीं, एक तरह से आप जान सकते हैं, सोच सकते हैं कि अल्फाबेटिकल है, ठीक है। B E E E sorry C E E E और एट एट सेवन नाइन, कोई सॉर्टिंग नहीं है। तो हम चाहते हैं कि ये जो नाम है ये अल्फाबेटिकल आ जाए, ठीक है। अल्फाबेटिकल मींस ए से शुरू हो जेड तक जाए। तो हम इसके लिए सॉर्टिंग करते हैं जिसमें एसक्यूएल की क्वेरी लिखेंगे, क्वेरी ऐड करेंगे उसमें, और क्या क्वेरी ऐड करते हैं ये मैं बता देता हूं आपको। ये एक क्वेरी है जहां पे हमने लिखा था सेलेक्ट एस्ट्रिक फ्रॉम स्टूडेंट्स, ठीक है। हम जो भी एंट्री करेंगे मतलब लिखेंगे वो यहीं पे लिखेंगे, क्योंकि यही हमें डेटा फेच कराता है, ठीक है। तो यहां लिख देते हैं हम where name sorry order by name A S C, A S C for ascending, ठीक है, एंड डी ई एस सी में डिसेंडिंग। तो नेम जो है, name order by name, name एक फील्ड है, ठीक है, फील्ड नेम है, और ए एस सी मतलब असेंडिंग ऑर्डर में है या डिसेंडिंग ऑर्डर में है, ये लिखेंगे। ऑर्डर बाय एक क्वेरी है ऑर्डर बाय, ठीक है, ये याद रखिएगा जब भी आपको सॉर्टिंग करनी हो तो आप ऑर्डर बाय लिख करके उस फील्ड का नाम और असेंडिंग डिसेंडिंग आप ऑर्डर दे देंगे कि किस ऑर्डर में हमें डेटा शो कराना है। उसके बाद सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद यहाँ पे रन कराएंगे, ठीक है, एंड जैसे ही रन कराते हैं हम, ये देखिए आनंद, भूमि, रवि एंड शुभम, ठीक है। तो ये क्या हो गया, अल्फाबेटिकल सेट हो गया, ठीक है। अब इसे ही डिसेंडिंग ऑर्डर में हमें चेक करना है, तो यहाँ पे जाके हम केवल ये चेंज कर देंगे, ठीक है, डीएससी लिख देते हैं मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर, और सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद फाइल को रन करा देंगे, ये डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट हो जाएंगे ऑटोमेटिक, ठीक है। एज इट इज एकदम आप न्यूमेरिकल को भी सॉर्टिंग कर सकते हैं, ठीक है। न्यूमेरिकल को सॉर्टिंग करना है तो आप कैसे करेंगे, ऑर्डर बाय कॉन्टैक्ट फील्ड को सॉर्ट करते हैं और ए एस सी लिख देते हैं, ठीक है, मतलब असेंडिंग ऑर्डर में, और सेव कर देते हैं डेटा। डेटा सेव करने के बाद इसे रन करा देते हैं, ये असेंडिंग ऑर्डर में सेट हो गया, ठीक है। अगर इसे डिसेंडिंग में करना है तो मैं आपको एक बार और फिर से करके दिखा देता हूं।
ठीक है, सेव किया और रन करा दिया। जैसे ही रन कराया ये डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट हो गया। ठीक है, तो ये हो गया एसक्यूएल क्वेरीज में आज का जो लेक्चर था वो था connectivity, insert, views and sorting. Next lecture में जो मैं बताऊंगा आपको उसमें होगा डेटा अपडेट कैसे करेंगे जो एंट्री हो गई है, ठीक है, हो सकता है उसमें कोई करेक्शन आपको करना हो तो आप कैसे अपडेट करेंगे, अगर उस डेटा को डिलीट करना है तो आप कैसे डिलीट करेंगे, ठीक है, इन सारी क्वेरीज को मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट लेक्चर में। एंड एक्स्ट्रा में आपको कुछ फंक्शंस भी बताएंगे PHP के, जो फंक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, वो कैसे रन करते हैं, कैसे काम करते हैं, इन सब चीजों के बारे में। Okay, thanks for watching and please हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।